प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब तंदुरुस्त होंगे और पढ़ाई के प्रति भी आप सबका उत्साह कायम होगा। बच्चों, आज हम दसवीं कक्षा के विज्ञान का अध्याय पंद्रह, हमारा पर्यावरण पढ़ना शुरू करेंगे। बच्चों, मैं पूजा शर्मा, चंडीगढ़ एजुकेशन डिपार्टमेंट से। तो चलिए बच्चों, हम देखते हैं कि इस अध्याय से संबंधित आप पहले से क्या कुछ जानते हैं। प्राकृतिक संसाधन क्या होते हैं? स्वच्छ वायुमंडल या स्वच्छ पर्यावरण से हमारा क्या मतलब है? प्रदूषण किस प्रकार हमारे पर्यावरण को नुकसान पहुंचाता है? और थ्री आर फॉर्मूला क्या है? थोड़ा बहुत इन सब विषयों के बारे में हम जानते हैं। तो चलिए बच्चों, अब देखते हैं कि इस अध्याय में आज हम क्या-क्या पढ़ेंगे। क्या होता है जब हम अपने अपशिष्ट पदार्थ पर्यावरण में फेंकते हैं? पारितंत्र व इसके संगठक क्या-क्या हैं? आहार श्रृंखला व आहार जाल, हमारे दैनिक कार्यों का हमारे आसपास के पर्यावरण पर क्या प्रभाव पड़ता है? और ओजोन परत तथा इससे संबंधित कुछ तथ्य। तो आइए बच्चों, अब हम इस अध्याय को और इन टॉपिक्स को डिटेल में पढ़ना शुरू करते हैं। क्या होता है जब हम अपने अपशिष्ट पदार्थ पर्यावरण में डालते हैं? बच्चों, अपशिष्ट पदार्थ या वेस्ट मटेरियल जो हम घरों से बाहर फेंकते हैं वह मुख्यतः दो प्रकार के हैं, जैव निम्नीकरणीय पदार्थ व अजैव निम्नीकरणीय पदार्थ। आइए इनके बारे में डिटेल में पढ़ते हैं। जैव निम्नीकरणीय पदार्थ वह अपशिष्ट पदार्थ होते हैं जो कि किसी जैविक प्रक्रम या सूक्ष्म जीवों के द्वारा अपघटित हो जाते हैं, जैसे कि सब्जियों या फलों के छिलके या उपयोग की गई चाय की पत्ती इत्यादि। अजैव निम्नीकरणीय पदार्थ वह अपशिष्ट पदार्थ हैं जो किसी भी जैविक प्रक्रम या सूक्ष्म जीवों के द्वारा अपघटित नहीं होते हैं, जैसे प्लास्टिक, प्लास्टिक की थैलियाँ, कांच, धातु के टुकड़े और कुछ रासायनिक पदार्थ। यह सभी अजैव निम्नीकरणीय पदार्थों की कैटेगरी में आते हैं।
आइए बच्चों, अब हम देखते हैं पारितंत्र क्या होता है। आइए बच्चों, झील के इस चित्र को ध्यान से देखिए। आप इस चित्र में अलग-अलग प्रकार की मछलियाँ, कुछ बतखें और कुछ उड़ते हुए पक्षी देख रहे हैं। हम झील के एक हिस्से में कुछ शैवाल भी देख रहे हैं। झील जल से भरी हुई है और इसके चारों ओर सघन वृक्ष लगे हुए हैं। इस क्षेत्र में हम देख सकते हैं कि सूर्य का प्रकाश भी पहुंच रहा है। बच्चों, क्या आप इस क्षेत्र में दिखाई देने वाले सभी पदार्थों को श्रेणीबद्ध कर सकते हैं? बिल्कुल, हम इन्हें दो श्रेणियों में बांट सकते हैं, जैविक पदार्थ या जैव पदार्थ व अजैव पदार्थ। मछलियाँ, पक्षी, शैवाल, पेड़ पौधे और अन्य जानवर जैविक घटक हैं या इन्हें जैव घटक भी कहा जाता है। यद्यपि सूर्य का प्रकाश, जल, वायु, मिट्टी, हवा यह सब अजैविक पदार्थ या अजैव घटक हैं। इन सबको देखकर हमारे मस्तिष्क में कुछ प्रश्न भी आते हैं, जैसे कि यदि आप अजैव घटकों को इस क्षेत्र में से निकाल दें तो क्या जैव घटक उपस्थित रहेंगे? क्या जैव घटकों की उपस्थिति अजैव घटकों की अनुपस्थिति में खत्म हो जाएगी? क्या होगा यदि आप अलग-अलग प्रकार की मछलियों को झील में से निकाल देंगे? जी हाँ बच्चों, मछलियाँ झील का संतुलन बनाए रखने में सहायक होती हैं। उनके बिना ये जल शैवाल या काई जैसे पदार्थों के साथ भर जाएगा, जो कि झील को जल्दी ही सुखा देगा। तो इससे हमें यह पता चलता है किसी भी क्षेत्र के जैविक और अजैविक घटक मिलकर एक पारितंत्र बनाते हैं। जैविक घटकों को अगर हम विस्तार पूर्वक पढ़ें तो इन्हें भी हम दो भागों में बांट सकते हैं, उत्पादक और उपभोक्ता। सभी हरे पौधे तथा नील हरित शैवाल, जिनमें प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया कर अपना भोजन बनाने की क्षमता होती है, उत्पादक कहलाते हैं। बाकी सभी जीव प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से अपने निर्वाह के लिए उत्पादकों पर निर्भर करते हैं। वे जीव जो उत्पादकों द्वारा उत्पादित भोजन पर निर्भर करते हैं, उपभोक्ता कहलाते हैं। उपभोक्ताओं को मुख्यतः शाकाहारी, मांसाहारी, सर्वाहारी और परजीवी में विभाजित किया गया है। इनके बारे में हम आगे पढ़ते हैं। आइए बच्चों, अब हम देखते हैं आहार श्रृंखला और आहार जाल क्या है।
बच्चों, हम जानते हैं कि जो भोजन हम खाते हैं वह ही हमारे लिए ऊर्जा का स्रोत है और विभिन्न विभिन्न कार्यों के लिए इसी से हमें ऊर्जा प्राप्त होती है। इसलिए वातावरण के विभिन्न घटकों की परस्पर अन्योन्य क्रिया में एक घटक से दूसरे घटक में ऊर्जा का प्रवाह होता है और इसे ही आहार श्रृंखला कहा जाता है। मनुष्य अपना आहार स्वयं नहीं बना सकता। वह अपना भोजन पादपों व जानवरों से लेता है, लेकिन पौधे या पादप स्वपोषी होते हैं। यह कार्बन डाइऑक्साइड, सूर्य का प्रकाश और जल की सहायता से अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। इस प्रक्रिया को प्रकाश संश्लेषण कहा जाता है। बच्चों, जैसा कि आप इस चित्र में देख रहे हैं कि हिरन घास खा रही है। वह सभी जीव जो हरे पौधे खाते हैं उन्हें शाकाहारी जीव कहा जाता है। अगले चित्र में आप देख रहे हैं कि शेर हिरण जैसे जानवरों को खा रहा है। वह सभी जीव जो मांस खाते हैं उन्हें मांसाहारी जीव कहा जाता है। तो बच्चों, अभी आपने एक आहार श्रृंखला को देखा। हमने देखा कि शाकाहारी जीव पेड़ पौधे खाते हैं और उन शाकाहारी जीवों को मांसाहारी जीव अपने भोजन के रूप में ग्रहण करते हैं। इससे हमें यह पता चलता है कि हम प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से पौधों और जानवरों पर निर्भर करते हैं। पौधे उत्पादक हैं क्योंकि हमारे लिए आहार उत्पन्न करते हैं और वह सभी जीव जो पौधों को खाते हैं वो उपभोक्ता हैं, प्राथमिक उपभोक्ता जो पौधों को खा रहे हैं। वह जीव जो प्राथमिक उपभोक्ताओं को खाते हैं उन्हें द्वितीयक उपभोक्ता कहा जाता है और वह जीव जो द्वितीयक उपभोक्ताओं को खाते हैं वह तृतीयक उपभोक्ता कहलाते हैं। बच्चों, क्या आपने कभी सोचा है कि क्या होता है जब एक जीव जंगल में मर जाता है? जी हाँ, धीरे-धीरे उसका अपघटन हो जाता है। यह अपघटन कौन करता है? जीवाणु और कवक जैसे सूक्ष्म जीव मरे हुए जीवों के अवशेषों का अपघटन कर देते हैं। यह सूक्ष्म जीव अपमार्जक कहलाते हैं क्योंकि ये जटिल कार्बनिक पदार्थों को सरल अकार्बनिक पदार्थों में बदल देते हैं, जो मिट्टी में चले जाते हैं और पौधों के द्वारा पुनः उपयोग में लाए जाते हैं। हम घास के मैदानों में हो रही आहार श्रृंखला को देखते हैं, जैसे कि घास को टिड्डी और खरगोश दोनों ही खाते हैं।
और चूहे को सांप और मोर दोनों खाते हैं। सांप को भी चील और मोर दोनों ही खा रहे हैं। तो इस प्रकार हमें ये दिख रहा है कि प्रत्येक जीव को दो या दो से अधिक प्रकार के जीवों द्वारा खाया जा रहा है। एक आहार श्रृंखला अकेली उपस्थित नहीं है, बहुत सी आहार श्रृंखलाएं मिलकर एक जाल बना रही हैं। तो बच्चों, इस प्रकार जहाँ पर एक सरल आहार श्रृंखला के स्थान पर कई शाखान्वित श्रृंखलाओं का जाल बन रहा है, इसे हम आहार जाल कहते हैं। बच्चों, हमने पढ़ा कि आहार श्रृंखला के द्वारा ऊर्जा का प्रवाह होता है। जब हरे पौधे प्राथमिक उपभोक्ताओं के द्वारा खाए जाते हैं तो खाए हुए भोजन का केवल 10% ही जैव मात्रा में बदल पाता है तथा अगले स्तर के उपभोक्ता को प्राप्त होता है। बाकी ऊर्जा का या तो ऊष्मा के रूप में पर्यावरण में ह्रास हो जाता है या फिर कुछ मात्रा जीव के पाचन, वृद्धि, जनन व अन्य कार्यों में उपयोग आती है। प्रत्येक स्तर पर उपलब्ध कार्बनिक पदार्थ की मात्रा का औसतन 10% ही उपभोक्ता को अगले स्तर तक पहुंच पाता है। क्योंकि ऊर्जा की बहुत कम मात्रा ही एक स्तर से दूसरे स्तर तक पहुंचती है, इसलिए आहार श्रृंखलाएं सामान्यतः तीन या चार चरण तक ही पाई जाती हैं। आइए बच्चों, अब हम देखते हैं कि आहार श्रृंखला का एक दूसरा आयाम क्या है। आहार श्रृंखला के द्वारा कुछ हानिकारक पदार्थ भी हमारी जानकारी के बिना हमारे शरीर में पहुंच जाते हैं। कैसे? बच्चों, खेत में फसलों को पीड़कों और विभिन्न रोगों से बचाने के लिए पीड़कनाशियों व रसायनों का उपयोग किया जाता है। यह रसायन बहकर मिट्टी अथवा जल स्रोत में चले जाते हैं। मिट्टी से इन पदार्थों का पौधों के द्वारा जल व खनिज पदार्थों के साथ अवशोषण हो जाता है। जलाशयों से यह जलीय पौधों और जंतुओं में प्रवेश कर जाते हैं। क्योंकि ये पदार्थ अजैव निम्नीकृत पदार्थ हैं और आपको पता ही है कि किसी भी आहार श्रृंखला में मनुष्य क्योंकि शीर्षस्थ है तो ये पदार्थ हर स्तर पर बढ़ते जाते हैं और यह रासायनिक पदार्थ हमारे शरीर में सर्वाधिक मात्रा में संचित हो जाते हैं। इस प्रक्रिया को जैव आवर्धन कहा जाता है। अब हम पढ़ते हैं ओजोन परत के बारे में। ओजोन ओ थ्री ऑक्सीजन के तीन परमाणुओं से मिलकर बनती है। जहां ऑक्सीजन हमारे जीवन के लिए अत्यंत आवश्यक है, वहीं ओजोन एक घातक विष है। तो बताइए कि ओजोन परत क्या करती है और ये हमारे लिए क्यों आवश्यक है? जी हाँ, यह सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों अर्थात अल्ट्रा वायलेट रेडिएशन से पृथ्वी को सुरक्षा प्रदान करती है। क्योंकि यह यूवी रेडिएशंस या पराबैंगनी किरणें मनुष्य व जीवों में विभिन्न प्रकार के रोग उत्पन्न करती हैं, जैसे कि मानव में त्वचा कैंसर। बच्चों, हमने पहले भी बात करी कि ओजोन ऑक्सीजन के तीन परमाणुओं से बनती है। कैसे? वायुमंडल के उच्च स्तर पर यूवी रेडिएशंस के प्रभाव से ऑक्सीजन अणुओं से ओजोन बनती है। उच्च ऊर्जा वाले पराबैंगनी विकिरण ऑक्सीजन को विघटित कर स्वतंत्र ऑक्सीजन परमाणु ओ बना देते हैं। यह स्वतंत्र परमाणु फिर ऑक्सीजन से संयुक्त होकर ओजोन बनाते हैं। यह इस प्रकार होता है, O2 पराबैंगनी किरणों के वजह से टूट जाते हैं ऑक्सीजन परमाणुओं में O प्लस O, और यह ऑक्सीजन परमाणु ऑक्सीजन गैस O2 से जुड़कर बना लेते हैं O3 या ओजोन। O3 या ओजोन की मात्रा में गिरावट के कारण CFC है, जिसे हम क्लोरोफ्लोरोकार्बन भी कहते हैं। ये हानिकारक पदार्थ रेफ्रिजरेटर्स व अग्निशमन के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। 1987 में UNEP United Nation Environment Programme या संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम में यह सर्व अनुमति की गई कि CFC के उत्पादन को 1986 के स्तर तक ही सीमित रखा जाए। अब हम देखते हैं कचरे का प्रबंधन। कचरे के निपटान का कार्य हमें अपने स्तर पर ही शुरू करना चाहिए। अपनी जीवन शैली में सुधार कर छोटी-छोटी गलत आदतों जैसे कि प्लास्टिक का उपयोग और उपयोग के बाद उसे इधर-उधर फेंक देना आदि को सुधार कर हम कचरे के प्रबंधन में योगदान कर सकते हैं। हमें जैव निम्नीकरणीय और अजैव निम्नीकरणीय कचरे को अलग-अलग इकट्ठा करना चाहिए। जैव निम्नीकरणीय कचरे से हम कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट विधि के द्वारा खाद तैयार कर सकते हैं। अनुपचारित बहते हुए मल को स्थानिक जल भंडार और जल स्रोतों में नहीं मिलाना चाहिए और थ्री आर के नियम का उपयोग किया जाना चाहिए। थ्री आर के नियम का अर्थ है रिड्यूस यानी कि कम उपयोग, रीयूज यानी कि पुनः उपयोग तथा रिसाइकिल अर्थात पुनः चक्रण। इस नियम का उपयोग करके हम काफ़ी हद तक कचरे का प्रबंधन कर सकते हैं। तो आइए बच्चों, अब हम देखते हैं कि इस अध्याय में हमने क्या-क्या सीखा। हमने देखा कि प्लास्टिक एक अजैव निम्नीकरणीय पदार्थ है जो पर्यावरण को प्रदूषित करता है। पारितंत्र में जैव घटक और अजैव घटक होते हैं। ऊर्जा का प्रवाह उत्पादकों से उपभोक्ताओं तक होता है। विभिन्न विभिन्न प्रकार की आहार श्रृंखलाएं मिलकर आहार जाल बनाती हैं। ओजोन परत हमें सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों से बचाती है। चलिए बच्चों, अब देखते हैं कुछ प्रश्न और मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको इनके उत्तर आते होंगे। पारितंत्र में अपमार्जक कौन से जीव कहलाते हैं? जी हाँ बच्चों, अपमार्जक सूक्ष्म जीव जैसे कि जीवाणु व कवक हैं जो किसी भी पारितंत्र में मृत पदार्थों का अपघटन कर उन्हें फिर से मिट्टी में मिला देते हैं। ओजोन परत के नष्ट होने का मुख्य कारण क्लोरोफ्लोरोकार्बन है। क्या यह वाक्य सही है या गलत? जी हाँ, यह वाक्य बिल्कुल सही है। भोज्य पदार्थों में कीटनाशकों का स्रोत क्या है? पादपों पर कीटनाशकों का छिड़काव। जी हाँ बच्चों, पादपों पर कीटनाशकों या रसायनों का छिड़काव करने पर यह पदार्थ भोज्य पदार्थों में पहुंच जाते हैं। और आपके लिए अब मेरे पास एक प्रश्न है और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप इस प्रश्न का उत्तर आसानी से लिख पाएंगे। आपने बताना है, आप अपने स्तर पर कचरा निपटान की समस्या को कम करने के लिए क्या-क्या उपाय कर सकते हैं। तो इसे सोचिए, समझिए और लिखिए। तो बच्चों, मुझे पूरी उम्मीद है कि एक जागरूक नागरिक की तरह आप अपने आसपास के पर्यावरण का ध्यान रखेंगे। अपनी आदतों में छोटे-छोटे सुधार करके हम अपने चारों तरफ साफ सफाई रख पाएंगे और अपने पर्यावरण को भी नुकसान होने से बचाएंगे, क्योंकि यह पर्यावरण है तो हम हैं और यह पर्यावरण नहीं है तो शायद हम भी ना हों। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये अध्याय अच्छी तरह समझ में आया होगा। तो बच्चों, आप पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए और मुस्कुराते रहिए। नमस्कार।